स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं EVS worksheet third class की जो है। आज की डेट क्या है? तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस, seventy seven B worksheet number है। टेक्स्ट बुक लुकिंग अराउंड से ली गई है, unit four work we do. ठीक है, यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ पर अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस worksheet को शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि लास्ट वीक के जो विनर्स रहे हैं उनका अनाउंसमेंट किया जा चुका है, उनको गिफ्ट भी पार्सल कर दिया गया है बच्चों, और थर्सडे तक क्या तक वो गिफ्ट भी पहुँच जाएगा। इस वीक के विनर का अनाउंसमेंट संडे को किया जाएगा और उसके लिए बस आपको कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है। उसके लिए करना क्या है, वीडियो like share सब्सक्राइब comment करते हुए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। आइए देखते हैं इसमें क्या इसमें क्या दिया गया है। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। बच्चों, हमने पाठ वर्क्स we do में अब तक विभिन्न समुदाय या सहायकर्ताओं के बारे में जाना और पढ़ा। हमने उनके विभिन्न कार्यस्थलों, औजारों के प्रयोग के बारे में समझा है। अब जानेंगे कि दैनिक कार्यों के समय का प्रबंधन यानी मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट क्या आवश्यक है, क्यों आवश्यक है। बच्चों, यदि हम समय के अनुसार काम नहीं करते हैं तो ऐसा बहुत से काम हैं जो समय से पूरे नहीं हो पाएंगे। समय का सदुपयोग से ही हम अपने काम से काम कम से कम समय में सही समय का प्रयोग कर पाते हैं। बच्चों, आज हम समय के महत्व और उसके सदुपयोग के बारे में जानेंगे। देखिए इसमें क्या दिया गया है। बच्चों, कुछ गतिविधियां नीचे दी गई हैं, दर्शाई गई हैं। इन गतिविधियों में अपने दैनिक कार्यों के समय के समय से कार्य करते हैं, अपनी कॉपी में लिखें और आप एक उदाहरण भी दिया गया है। जैसे कि आपको पहली पिक्चर दिखाई गई है, सुबह बच्चा उठ रहा है तो मैं रोज़ सुबह छः बजे उठता हूँ। इसी तरीके से आप क्या है नहाते होंगे किसी टाइम। जैसा मैं क्या है रोज़ सुबह छः बजे उठ के सात बजे नहा लेता हूँ, फिर आठ बजे स्कूल चला जाता हूँ, फिर शाम को चार बजे स्टडी करता हूँ, साढ़े पाँच बजे खेलने चला जाता हूँ, फिर रात में क्या है नौ बजे सो जाता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, सेंटेंस को लिख कर दिखा देता हूँ। ठीक है, आपको जहाँ पर समय आपको क्या है आपका समय कोई और हो तो समय को वहाँ पर लिख लेना। तो सबसे पहले तो बच्चों आप लिख लीजिएगा, मैं रोज़ सुबह छः बजे उठता हूँ। उसके बाद जैसे मैं सुबह सात बजे नहाता हूँ, अगर आपके नहाने का टाइम कुछ और हो, आठ हो या नौ हो, तो यहाँ आठ या नौ लिख लीजिएगा। फिर यहाँ क्या है, मैं सुबह आठ बजे स्कूल जाता हूँ, ठीक है, स्कूल का जो टाइम हो वो यहाँ लिख लेना। मैं शाम को चार बजे पढ़ाई करता हूँ, तो आपका जो समय हो वो लिख लेना। मैं शाम को साढ़े पाँच बजे खेलने जाता हूँ, आपका जो हो वो लिख लेना। मैं रात को नौ बजे क्या है सो जाता हूँ, ठीक है, आपका जो समय हो वो लिख लेना। तो बस ऐसे ही आपको लिखना है। समय बस हो सकता है आपका या मेरे समय में क्या हो परिवर्तन हो, तो जो समय आपका हो बस आप वो समय लिख लेना, बाकी सेंटेंस यही रहने वाले हैं, ठीक है, और आप इन्हें अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है।
तो बच्चों आगे अगला प्रश्न दो दिया गया, इसमें बोला गया समय के सदुपयोग से ही हमें कुशल और अनुशासित बनाते हैं, ठीक है, बनते हैं। समय के महत्व और को और अच्छे से समझने के लिए गीता और गौरव की कहानी नीचे दी गई है। कहानी के संबंध में प्रश्नों के उत्तर कॉपी में लिखें। जैसे क्या कहा गया इसमें, गीता और गौरव दोनों क्या हैं, भाई बहन हैं, एक ही स्कूल में पढ़ते हैं। गीता अपने सभी कार्य समय से पूरा करती है, जैसे सुबह उठना, फिर नहाना, स्कूल जाना, पढ़ाई करना, खेलना इत्यादि। गौरव लेकिन गौरव जो है पूरे समय क्या है, खेलता रहता है। और गौरव इस व्यवहार को देखकर क्या है, माता पिता उसे समझाते हैं कि पढ़ने पढ़ने के लिए कहते हैं, परंतु फिर भी गौरव नहीं मानता है और ध्यान ना देकर खेलने, केवल खेलने में अपना समय व्यतीत करता है। जब वार्षिक परीक्षा जब वार्षिक परीक्षा का समय नज़दीक आया तो परीक्षा से एक दिन पहले गौरव बाहर खेल रहा था। उस समय मौसम बहुत ख़राब था। गीता ने समझाया कि गीता ने गौरव को बुलाया और कहा, समझ, बुलाकर समझाया कि मौसम में बिजली जा सकती है, ऐसे इस मौसम में बिजली जा सकती है, जिसके कारण क्या है, तुम शाम को पढ़ाई नहीं कर पाओगे। लेकिन गौरव ने गीता की बात ना सुनी और वह बारिश आने लगी। तभी क्या है, पूरे गांव की बिजली चली गई और गौरव रोते रोते आया घर और कहने लगा कि मैं अब पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा। गौरव के पापा मम्मी ने कहा, हमने तुम्हें कितनी बार समझाया है, लेकिन तुम इस हमारी बात नहीं मानते हो। गौरव ने रोते हुए कहा कि अब यह भविष्य में अपने समय का कभी व्यर्थ नहीं करेगा। थोड़ी देर बाद बिजली आ गई और आने पर गीता ने गौरव को पढ़ाई में मदद करी और अगले दिन परीक्षा देने गए। तो चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया इसमें। पहला प्रश्न है, गौरव अपने समय का आ, समय कैसे व्यतीत करता है। दूसरा प्रश्न है, गीता गौरव को क्या समझाती थी। तीसरा प्रश्न क्या है कि समय का सदुपयोग करने के कारण क्या है, गौरव परेशान पर, परेशानी उठानी पड़ी। चौथा प्रश्न है, मम्मी पापा किस बात को समझाते थे और क्यों। पांचवा प्रश्न क्या है, इस कहानी से आप क्या समझते हैं। तो ये पांचों प्रश्न में क्या है, एक साथ इनके उत्तर आपको बेटा लिख कर दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं इनके उत्तर क्या होंगे। तो बच्चों आपका पहला प्रश्न क्या है, गौरव अपने समय का समय कैसे व्यतीत करता था। तो इसका उत्तर लिख लीजिए, गौरव रात दिन रात खेल कर क्या है, समय व्यतीत करता था। इसके बाद दूसरा प्रश्न क्या है, गीता गौरव को क्या समझाती थी। इसका उत्तर लिखो, गीता गौरव को समझाए यह बात समझाई कि शाम को बिजली जा सकती है, तुम पढ़ाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद तीसरा प्रश्न क्या है, समय का सदुपयोग ना करने के कारण गौरव को क्या परेशानी उठानी पड़ी। तो गौरव रात में पढ़ाई नहीं कर पाया, ठीक है। चौथा प्रश्न क्या है, मम्मी पापा किसको समझाते थे और क्यों। तो मम्मी पापा क्या हैं, गौरव को समझाते थे क्योंकि वह समय का सदुपयोग नहीं करता था, ठीक है। चौथा प्रश्न क्या है, पांचवा प्रश्न बेटा क्या है हमारा, तो पांचवा प्रश्न है इसमें, ठीक है, कि अपने इस कहानी से क्या सीखा? तो इस कहानी से हमने सीखा, सीख मिलती है कि हम समय का हमेशा सदुपयोग करना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है, पांचों प्रश्न और उसके नीचे उत्तर लिखे हुए हैं सीक्वेंस में, आप इन्हें क्या है नोट डाउन कर लेना। चलो आगे देखते हैं बच्चों क्या दिया गया है। तो बच्चों आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है, यहीं पर समाप्त होती है। एक बस एक्टिविटी आपको दी गई, इसमें क्या दिया गया है, घर में उपलब्ध कागज या गत्तों की सहायता से क्या करें, घड़ी बनाएं। आपको क्या करना है बेटा, घड़ी बनाना है, अपनी टीचर के साथ साझा करना है। कार्यपत्रिका आपकी ये वाली यहीं होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद बच्चों।